हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस सेशन में हम लोग पढ़ेंगे एक कविता है, camere mein band apahij. कैमरे में बंद अपाहिज कैसे हो सकता है? तो कैमरे का अर्थ यहाँ एक स्टूडियो है, स्टूडियो में एक बंद अपाहिज को लेकर आएंगे हम लोग। अब कवि क्या कहना चाहता है, सबसे पहले आप लोग मुझे ये बताएंगे कि ये जो camere mein band apahij जो कविता है, इसके लेखक कौन है। तस्वीर आपके सामने दिख ही रही है, हा? तो बताइए इस लेखक का नाम क्या है, फटाफट बता दीजिए मुझे, फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। जल्दी से कमेंट करके भी बताना है आप लोगों को कि ऑडियो वीडियो ठीक है, मस्त है, आवाज़ सुनाई दे रहा है आप लोगों को। और जैसे ही हम लोग इस कविता का अर्थ हम लोग पढ़ लेंगे अच्छे से, प्रत्येक शब्द का एक एक अर्थ हम लोग पढ़ लेंगे, तो उसके बाद हम लोग मोस्ट इम्पोर्टेंट कुछ क्वेश्चंस भी करने वाले हैं। तो आप लोग कहीं जाना नहीं है, आपको पूरा सेशन देखना है। तो लेखक का नाम है रघुवीर सहाय जी। यानी किस प्रकार से एक मीडिया वालों का कहा जाता वैसे तो चौथा स्तंभ है, लेकिन मीडिया आजकल जो जैसा कर रहा है वैसे ही पहले करता था और पहले ऐसे ही करता हुआ आ रहा है। यानी किसी भी कमजोरी को अपने व्यापार का माध्यम बनाना, इसका एक कहते हैं ना, अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए कुछ भी किसी भी हद तक जा सकते हैं मीडिया वाले। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ है। तो किस प्रकार मीडिया एक अपाहिज व्यक्ति को अपने स्टूडियो में लाकर किस पर बेतुके सवाल करते हैं और उससे उन सवालों के जवाब मांगते हैं। यानी अपाहिज व्यक्ति को लाना, फिर उनके सवाल उससे पूछना, क्या तुम अपाहिज हो, क्या अपाहिज होना दुख देता है, कितना दुख देता है, तो ऐसे बहुत सारे सवाल करते हैं। तो हम लोग पढ़ लें, आ जाइए जल्दी से। पहले हम सारांश देख लेते हैं कि यह जो कविता है ये क्या कहती है हमें। यह कविता कैमरे बंद अपाहिज जो लोग भूल गए, एक काव्य संग्रह है रघुवीर सहाय जी का, जिसका नाम है जो लोग जो लोग भूल गए हैं, से ली गई है। शारीरिक चुनौती को झेलते व्यक्ति से टेलीविज़न कैमरे के सामने किस तरह के सवाल पूछे जाएंगे और कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए उससे कैसी भंगिमा की अपेक्षा की जाएगी, इसका लगभग सपाट तरीके से बयान करते हुए कवि ने एक तरह से पीड़ा के साथ दृश्य संचार माध्यम के संबंध को रेखांकित किया है। यानी कि यहाँ सीधा सीधा एक ही बात बताई जा रही है किस प्रकार से वे लोग जो क्या कर रहे हैं, एक अपाहिज व्यक्ति को लाकर अपने स्टूडियो में कैमरे के सामने किस प्रकार से सवाल पूछा जा रहा है, उस सपाट बयानी से तरीके से, यानी कि आ, मीडिया वालों को ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है कि जैसा हम सवाल कर रहे हैं क्या सामने वाले के दिल पर कितना प्रभाव पड़ा, कितना दुख हो रहा है, उसे इस बात का कोई लेना देना नहीं है। बस उसका तो काम एक ही है कि टीआरपी बढ़ाना, बस यही यहाँ पे बताया गया है। तो ऐसा स्टूडियो है जहाँ पर किसी अपाहिज को लाया गया और उससे पूछा जाता है क्या, मीडिया वाले लोग कहते हैं जो इंटरव्यू ले रहा है, हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, एक चैनल होता है दूरदर्शन का, कह रहे हैं कि हम दूरदर्शन पर आएंगे और तुम्हें बताएंगे, हम समर्थ शक्तिवान हैं, हम शक्तिशाली हैं, बहुत ज़्यादा पावरफुल लोग हैं, पैसों से भी और वैसे भी। हम एक दुर्बल को लाएंगे एक बंद कमरे में, यानी कि एक कमज़ोर व्यक्ति को लाएंगे एक बंद कमरे में, यानी स्टूडियो के अंदर एक कमज़ोर व्यक्ति को, एक निर्बल व्यक्ति को हम लेकर आएंगे हमारे स्टूडियो में। और मीडिया क्या कह रहा है कि हम दूरदर्शन पर आएंगे और कह रहा है कि हम पावरफुल लोग हैं, शक्तिशाली लोग हैं, और एक निर्बल व्यक्ति को, एक कमज़ोर व्यक्ति को लाएंगे एक स्टूडियो में, एक बंद कमरे में। भाई यहाँ पे वैसे विरोधाभास है, मीडिया वाले कह रहे हैं कि हम शक्तिशाली हैं, भाई तुम शक्तिशाली हो तो फिर एक कमज़ोर व्यक्ति को क्यों लाते हो? तो यहाँ पर विरोधाभास अलंकार भी है, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है उससे पूछेंगे, यानी अपाहिज व्यक्ति को ला रहे हो, उससे सवाल पूछेंगे क्या आप क्या अपाहिज हैं। अब एक बात बताओ, काले को काला कहो, लंगड़े को लंगड़ा कहो, अंधे को अंधा कहो, तो बेचारे गुस्सा तो आएगा ना। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच बता रहा हूँ। आप किसी भी अपंग व्यक्ति को अपंग मत बोल देना, जैसे देसी भाषा में तुम जैसे लंगड़ा बोलते हो, ऐसा मत बोल दो। काले को काला इंसान होता है क्या, वो इंसान नहीं होता? भगवान कृष्ण भी तो काले थे ना, अपन किसी काले को काला मत बोल देना, गुस्सा। लेकिन गोरे को गोरा बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो अपशब्द जैसी लगती हैं, जो बेतुकी लगती है, जिनसे गुस्सा तो आता है और सामने वाले यदि अट्ठा खट्टा हुआ तो वो तुम्हारे झगड़े भी तोड़ दे। लेकिन बेचारा अपाहिज था, क्या करे? तो उससे सवाल पूछेंगे बेतुके कौन से, क्या आप अपाहिज हैं, आप क्यों अपाहिज है? फिर पूछ रहे हैं आप क्यों अपाहिज है? भाई मुझसे क्यों पूछता, ईश्वर से पूछे कि मुझे अपाहिज क्यों बनाया है। आपको अपाहिजपन दुख देता होगा। अब कह रहा है क्या आपको आपका अपाहिजपन है या अपंग है आप पैरों से, तो क्या यह दुख देता है? देता है। फिर जोर देकर कहता है क्या देता है? कैमरा दिखाओ इसे बड़ा बड़ा। ये बात है जो इंटरव्यू ले रहा है एंकर, वो बात बोलता नहीं, ये आंखों के इशारे से कैमरामैन को इशारा करता है कि इसको बड़ा करके दिखाओ। हाँ तो बताइए आपको दुख क्या है। अब पूछ रहा है इंटरव्यू लेने वाला उस अपाहिज से बेचारे से कि आपको दुख क्या है, जल्दी बताइए, वह दुख बताइए, बता नहीं पाएगा। लेकिन कह रहे हैं इंटरव्यू लेने वाला कह रहा है, एंकर जो होता है वो कह रहा है कि आप अपना दुख बताइए, जल्दी बताइए, लेकिन अपाहिज नहीं। अब इन सवालों के जवाब बेचारा क्या दे, है इन सवालों के जवाब कि आप क्या अपाहिज है? अरे नालायक तुझे दिख नहीं रहा मैं अपाहिज हूँ, जब व्हील चेयर पे बैठा हूँ तो अपाहिज हूँ। आप क्यों अपाहिज है? मुझे क्या पता यार अपाहिज क्यों हूँ मैं। आपको क्या अपाहिज? अरे दुख तो देता ही है ना, मैं दौड़ नहीं सकता, मैं अच्छे चल नहीं सकता, तो दुख तो देता ही है, क्या तुझे नहीं पता? लेकिन फिर भी उसको तो अपनी टीआरपी का पड़ी हुई है। अब बेचारा क्या दे उन सवालों का जवाब, बेतुके सवाल। ये प्रसंग है उन उन बच्चों के लिए जिनसे ये पूछा जाता है डायरेक्ट कि आ, इस पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करो। कुछ राज्यों में ऐसा रूल बना हुआ है तो उन पेपर में, लेकिन तुम्हारे नहीं आएगा, तुम्हारे लिए तुम तो बेझिझक रहो, आपसे नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप लोग वो बच्चे इसको एक बार पढ़ लें जिनसे सप्रसंग व्याख्या पूछी जाती है। आपसे तो कैसे पूछा जाएगा, आपसे तो पद्यांश देखा, एक दो एमसीक्यू सवाल पूछा जाएगा और लघुत्तरात्मक अति लघुत्तरात्मक सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है। कवि उन्नीस सौ नब्बे के दशक के दूरदर्शन चैनल के माध्यम से लोकतंत्र का चौथा स्तंभ माने जाने वाला मीडिया के लोगों की मानसिकता का वर्णन करता है कि वे कैसे संवेदनहीन होते हैं, उनमें संवेदना नहीं है। कवि कहता है कि मीडिया के लोग स्वयं को समर्थवान व पावरफुल अर्थात शक्तिशाली मानते हैं। वे कहते हैं कि हम दूरदर्शन पर बोलेंगे और हम एक बंद कमरे अर्थात स्टूडियो में एक कमज़ोर व्यक्ति को लाएंगे। फिर उस कमज़ोर व्यक्ति से प्रश्न पूछेंगे, क्या आप अपाहिज हैं? यदि हैं तो आप क्यों अपाहिज हैं? क्या आपका अपाहिजपन आपको दुख देता है? ये प्रश्न इतने बेतुके हैं, बिना तुक वाले, बिना आंसर वाले, कि अपाहिज इनका उत्तर नहीं दे पाएगा, जिसकी वजह से वह चुप रहेगा। बेचारा धैर्य रहा तो चुप रहेगा, नहीं तो वह रो देगा। यदि रो दिया तो मीडिया का यह कार्यक्रम सफल हो जाएगा, लेकिन बंदे में धैर्य है यार, कूट कूट के भरा हुआ है, जो आपके अंदर भी होना चाहिए। तो वो रोता नहीं है, जिससे उनका कार्यक्रम सफल नहीं हो पाता है, क्योंकि वो रो देता तो दर्शक जो देख रहे हैं तो वो भी रोने पड़ते हैं, यार वास्तव में बेचारे को बहुत ज़्यादा दुख है। और महिलाएं तो आजकल कुछ ज़्यादा ही इस चीज़ को ले लेती हैं। आजकल सीरियल आते हैं इस बात के, रोना धोना हो बस लेडीजें चिपकी रहती हैं उस सीरियल से, वेट करती हैं कब आएगा, कब आठ बजेंगे, कब सात बजेंगे, कब नौ बजेंगे, इस प्रकार से, जिसकी वजह से वह चुप रहेगा। इस बीच प्रश्नकर्ता यानी एंकर कैमरे वाले को निर्देश देता है कि इशारों से कि इसको यानी अपाहिज को स्क्रीन पर बड़ा बड़ा दिखाओ। फिर अपाहिज से पूछा जाएगा कि आपको दुख क्या है, तुम अपने दुख को जल्दी बताइए। अपाहिज इन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाएगा क्योंकि वह जानता है कि ये प्रश्न उसका उपहास यानी मजाक उड़ा रहे हैं। ये इनकी वास्तविकता, ये इनका काम यही है कि मेरा मजाक उड़ाना, और ये अपनी टीआरपी बढ़ाना चाहते हैं। वो समझ गया था बेचारा। ये है आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण। जब आपसे पद्यांश देख करके कुछ एमसीक्यू सवाल पूछेगा ना, वहाँ काम आएगा ये। आपसे पूछेगा निम्नलिखित पद्यांश में किस बोली का प्रयोग किया गया, तो आपको बताना है खड़ी बोली। कैसी कविता है, छंदमुक्त कविता है। प्रारंभ की पंक्तियों में विरोधाभास अलंकार का प्रयोग हुआ है, प्रश्नवाचक अलंकार का भी प्रयोग हुआ है, वर्णों की आवृत्ति कारण अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। या प्रश्नवाचक अलंकार, यहाँ प्रश्न पूछा जा रहा है तो इसलिए यहाँ पे प्रश्नवाचक अलंकार का प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। अब देखो और हैं कुछ सवाल, जल्दी से बताइए इनका आंसर। सोचो एक बार क्या होगा इनका आंसर, फटाफट बताइए मुझे एक बार। हम्म क्या कह रहे हैं? सोचिए, बताइए आपको अपाहिजपन होकर कैसा लगता है, कैसा यानी कैसा लगता है, हम खुद इशारे से बताएंगे कि क्या ऐसा। अब एंकर कहता है उस अपाहिज को, सोचो और बताओ, कहते हैं, आराम से सोचो और फिर बताओ आपको अपाहिजपन होकर कैसा लगता है, यानी आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है, यानी कि कैसा लगता है, यानी कैसा लगता है। बार बार पूछता है कि आप अपाहिज हैं तो आप आराम से सोचो और फिर बताओ कि आपको क्या आपका अपाहिजपन कैसा लगता है, बताइए कैसा लगता है। फिर एंकर जो है वो जो सवाल पूछ रहा है इंटरव्यू लेने वाला, वो इशारा करके कैमरे वाले को इशारा करता है कि कि चलो ठीक है तुम मत बताओ कैसा लगता है, बस आप तो इशारे करके बताना कि मुझे ऐसा लगता है, हम आपको कुछ तस्वीरें दिखा रहे हैं, आप तो बताना कि हाँ मुझे ऐसा दुख होता है। सोचो और आराम से बताइए, सोचिए और बताइए। फिर कहता है सोचो आराम से फिर बताओ, थोड़ा कोशिश करो, थोड़ा कोशिश करिए, यह अवसर खो देंगे, यानी कि ये बात पूछी नहीं जाएंगी, ये आ, उनको इशारे से कह रहा है कि यह अवसर बहुत अच्छा है, आप खो देंगे, आप जानते हैं कि कार्यक्रम रोचक बनाने के वास्ते हम पूछ पूछ कर उसको रुला देंगे। यानी कि मीडिया वाला कभी कह रहा है ये कि आपका ये, आपको ये बहुत अच्छा अवसर दिया जा रहा है, आप अपनी, अपने दुख को बता सकते हैं। और मीडिया वाले से अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए, वो अपने कार्यक्रम सफल बनाने के लिए, उस कार्यक्रम रोचक बनाने के लिए वो कह रहे हैं कि हम इस अपाहिज को ऐसे बहुत सारे बेतुके सवाल पूछ पूछ करके हम रुला देंगे और इंतज़ार करते हैं आप भी रो पड़े, रो पड़ने का करते हैं, यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा। लेकिन ये सवाल पूछे नहीं जाएंगे। यदि ये सवाल पूछे जाते तो फिर दर्शक भी तो कमज़ोर थोड़ी है, बेचारे चैनल को बंद करवा दें। तो वो कह रहे हैं कि हमारा बस ये कार्यक्रम सफल, और ये कार्यक्रम सफल कब होगा, ये अपाहिज जो है, ये जो अपाहिज है ये रोए, ये अपाहिज जो है ये रोए, और इसके साथ साथ तुम दर्शक सभी रहो, तब जाकर के हमारे कार्यक्रम सफल होगा। पर ऐसा नहीं होता है। प्रसंग है, देख लेना। व्याख्या, इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि मीडिया के लोग अपाहिज से बेतुके सवाल करते हैं। एंकर अपाहिज से पूछता है कि आप यह सोचकर बताइए कि आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है। फिर पूछता है कैसा लगता है, यानी जोर दे देकर पूछता है भाई बताओ कैसा लगता है, कैसा लगता है। फिर कहता है कि हम इशारे करके बताएंगे तुम्हें ऐसा लगता है, ऐसा लगता है, बस आपको हाँ भरना है। फिर बाद में कहता है अपाहिज इन सवालों का जवाब नहीं दे पाता तो एंकर स्वयं ही उत्तर देने की कोशिश करता है और वह इशारा करके बताता है क्या उन्हें ऐसा महसूस होता है। कुछ तस्वीरें दिखाई जा रही हैं पर्दे पर, तो आप बस आप ये बताइए कि आपको ऐसा महसूस हो रहा है।
फिर एंकर बोलता है कि थोड़ा सोचकर और कोशिश करके बताइए, यदि आप इस समय नहीं बता पाएंगे तो तुम सुनहरा अवसर खो देंगे। अर्थात एंकर अपाहिज से कहता है कि तुम्हें इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा कि तुम अपनी पीड़ा को लोगों के सामने रख सको, कि तुम्हें बहुत अच्छा मौका दिया जा रहा है लोगों को अपनी पीड़ा को दिखाने के लिए, बताने के लिए, तो आप क्यों नहीं बता रहे, बताइए ना। इसलिए आप अपने दुख को बता दो। एंकर अब दर्शकों से कहता है कि हमारा लक्ष्य इस कार्यक्रम को रोचक बनाना है और इसके लिए हम ऐसे प्रश्न पूछ पूछ करके उसे रुला देंगे और हम इस इंतज़ार में हैं कि उसके साथ साथ आप भी रोने लगो, इन दर्शक भी रोने लगे। वह यह प्रश्न दर्शकों से नहीं पूछेगा, अर्थात संकेतों के माध्यम से दर्शकों से यह प्रश्न पूछा जाएगा। देख लो मीडिया वालों का क्या काम है, यानी कि बेचारे को ऐसे बेतुके सवाल पूछ पूछ कर रुलाया जा रहा है। कैसे बोली अभी खड़ी बोली है, कैसे कविता है, छंदमुक्त कविता है, कैसा अलंकार, कौन सा अलंकार है, प्रश्नवाचक वर्णों के आवर्तीकरण, अनुप्रास अलंकार, ये याद रखना है यदि पूछा जाए तो आप लोगों से। नेक्स्ट है, फिर हम पर्दे पर दिखलाएंगे फूली हुई आंख एक बड़ी तस्वीर। अब मीडिया वाले कह रहे हैं कि हम आपको एक बड़े पर्दे पर उसकी फूली हुई आंखों को दिखाएंगे, बहुत बड़ी तस्वीर दिखाएंगे, उसके ओठों पर कसम कसाहट। यानी ऐसे प्रश्न पूछा जाएगा तो इंसान गुस्सा तो आएगा। तो वो कह रहा है कि जब हम अपाहिज से ऐसे बेतुके सवाल पूछेंगे तो गुस्सा आएगा और वो अपने सवालों के जवाब देगा, और उसे जब वो गुस्से में आएगा तो उसकी फूली हुई आंखें जो हैं वो हम बड़ी करके उसको तस्वीर पर दिखाया जाएगा और वह कुछ कहना चाहता है, उसकी होठों की कसम कसाहट जो आपको दिखाई दे रही है कि वो भी आपको दिखाई जाएगी। देखो मीडिया वाले किस हद तक गुजरे नालायक। आशा है आप उसे उसकी अपंगता की पीड़ा मानेंगे। ये सवाल पूछा नहीं जाएगा इशारा करके। एक और कोशिश करो, दर्शक धीरज रखिए, देखिए। अब मीडिया वाले कह रहे हैं कि भाई एक और हम कोशिश कर लेते हैं, दर्शकों से निवेदन करते हैं कि आप धैर्य रखें, हम इस अपाहिज से ऐसे बेतुके सवाल कर करके हम उसे रुलाएंगे और आप भी रोएंगे, हम इसका इंतज़ार करते हैं, आप बस धैर्य रखिए, हम उनसे सवाल फिर पूछेंगे। हम दोनों को एक संग रुलाने और आप और वह दोनों, यानी कि मीडिया वाले कह रहे हैं कि हम दोनों को एक साथ रुलाने रुलाना चाहते हैं, तो पहले दर, दह, अपाहिज रोए फिर आप रोए, हम ऐसा चाहते हैं। आप और वह दोनों, यानी कि आप यानी दर्शक और वह यानी अपाहिज।
दोनों को एक साथ हम रुलाना चाहते हैं। अब ये बात बोली नहीं जाएगी क्योंकि ये इशारा करके, ये कवि कोष्टक में क्यों रख रहा है इन बातों को कि वह पाठकों को अच्छे से समझा सके कि वह कहना क्या चाह रहा है। कैमरा बस करो, नहीं हुआ रहने दो, पर्दे की वक्त की कीमत होती है। कह रहा है बस करो यार, अब छोड़ दो, कैमरा बंद कर दो, किसी भी चीज़ को पर्दे पर दिखाना बहुत ज़्यादा पैसा लगता है। यहाँ पर्दे की कीमत बताई मतलब बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, छोड़ दो इस बात को, यदि कोई नहीं या नहीं रो रहा, यदि ये इन सवालों के जवाब नहीं दे रहा है तो। अब हम अब मुस्कुराएंगे हम। आप देख रहे थे सामाजिक उद्देश्य युक्त कार्यक्रम, जब अपाहिज नहीं रोया तो नहीं रोया तो कार्यक्रम असफल हो गया, तो दर्शक भी नहीं रोए। अब सभी मीडिया कर्मचारी एक जगह आ जाते हैं, फिर कहते हैं हम एक साथ मुस्कुराएंगे और आपसे कहेंगे कि आप देख रहे थे सामाजिक उद्देश्यपूर्ण कार्यक्रम, बस थोड़ी कसर रह गई, मन में कसर तो बहुत सारी थी, थोड़ी क्या। धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे कार्यक्रम से जुड़े, ऐसा दर्शकों से कहते हैं। यानी कि जब कार्यक्रम सफल होता हुआ नहीं दिखाई दिया, अपाहिज व्यक्ति नहीं रोया, नहीं रोया तो इस कार्यक्रम में सफल हो गया, तो अब क्या करें, कैमरा बंद कर देते हैं। फिर सभी एक साथ आते हैं, कहते हैं मुस्कुराते हुए कि आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे कार्यक्रम से जुड़े। आपको जो कार्यक्रम दिखाया जा रहा है वो सामाजिक उद्देश्यपूर्ण कार्यक्रम दिखाया जा रहा था। क्या सामाजिक उद्देश्यपूर्ण था? नहीं था। प्रसंग है, देख लेना उन बच्चों के लिए जो जिनसे पूछा जाता है, आपसे नहीं पूछा जाएगा सीबीएसई वालों से। व्याख्या, इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहता है कि मीडिया वाले लोग अपाहिज का मानसिक शोषण करते हैं, वे उसकी फूली हुई आंखों की तस्वीर को बड़ा करके पर्दे पर दिखाएंगे, बहुत बड़ी तस्वीर, वे उसके होठों पर होने वाली बेचैनी और कुछ न बोल पाने की तड़प को भी दिखाएंगे। फिर वह संकेतों के माध्यम से दर्शकों को कहता है कि अब आप भी उसकी पीड़ा मानेंगे और उसके साथ साथ रोएंगे। अब वे कहते हैं कि हम कोशिश करते हैं कि वह रोने लगे। एंकर दर्शकों को धैर्य धारण करने के लिए कहता है। मीडिया के लोग दर्शकों व अपाहिज दोनों को एक साथ रुलाने की कोशिश करते हैं। तभी एंकर आदेश देता है कि बस अब कैमरा बंद कर दो, यदि अपाहिज अपना दुख नहीं बता पाया तो कोई बात नहीं, पर्दे की बहुत कीमत होती है। इस कार्यक्रम के बंद होते ही मीडिया के कार्य कार्यरत सभी लोग मुस्कुराते हैं और कहते हैं कि आप सभी दर्शकों से सामाजिक उद्देश्य से भरपूर कार्यक्रम देख रहे थे, अर्थात यह कार्यक्रम समाज की भलाई के लिए दिखा रहे थे। इसमें थोड़ी सी कमी रह गई है कि रह गई कि हम दोनों को एक साथ रुला नहीं पाए, फिर भी यह कार्यक्रम देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। ऐसा नहीं कहते, वो कोष्टक में जो लाइनें हैं ना, वो एंकर इंटरव्यू वाला नहीं दर्शकों से कहता है, नहीं अपाहिज से कहता है। ये सब चीज़ें उनके दिमाग में होती हैं। अब ये चीज़ें दिमाग में होती हैं तो लेखक ने अपनी कल्पना के अनुसार आपको, हमको, पाठकों को बस थोड़ा समझाने के लिए वो कोष्टक में लाइनें रखी गई हैं, जिनका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कविता में। महत्वपूर्ण इसलिए होते हैं क्योंकि पाठक, लेखक अच्छे से पाठकों को समझा सके वो कहना क्या चाह रहा है। खड़ी बोली हिंदी है, छंदमुक्त कविता है, वर्णों के आवर्तन, अनुप्रास अलंकार है, समान चीज़ें सभी में देख लेना। अब कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग देख लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, यदि आप class 12 की तैयारी करें तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करवाई जा रही है, लेकिन आप लोगों को पता है आप लोग सी यू ई टी का एग्जाम, एग्जाम भी देंगे, और एग्जाम देने के लिए आप लोगों को इस कूपन कोड का प्रयोग करके महापैक ज्वाइन करो। ये महापैक क्या है क्या नहीं है ये आपको बता रहा हूँ कि आप लोग जब सी यू ई टी एग्ज़ाम देना जाते हैं तो प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको हंड्रेड परसेंटाइल आता है, हंड्रेड परसेंटाइल आता है तो आप लोगों को बेस्ट यूनिवर्सिटी मिलती है, जिसमें आप जो भी कुछ बनना चाहते हो वो वहाँ से बन सकते हैं। तो आप लोग इस कूपन कोड का प्रयोग करके इस महापैक को ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन करेंगे एक बार मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे गूगल ओपन करना, यहाँ टाइप करना अड्डा 247, चले जाएंगे यहाँ पे इस प्रकार। यहाँ अब ऑल कोर्सेज आ रहा है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे UG and PG entrance exam, फिर यहाँ देखो सी यू टी यू जी लिखा हुआ है, ये इंग्लिश मीडियम के लिए है, ये सी यू टी हिंदी मीडियम वाले बच्चों, कुछ हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, कुछ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं। तो इंग्लिश मीडियम से तो यहाँ जाएंगे, हिंदी मीडियम से तो यहाँ जाना है। अब यहाँ जाकर अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करो कि साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स क्या है। अब कुछ बच्चे क्या है कि डोमेन सब्जेक्ट जो उनका ऑप्शन सब्जेक्ट होता है तो वो तो अच्छे से तैयार कर लेते हैं, लेकिन जीटी लैंग्वेज जो सी यू टी में आएगी वो नहीं तैयार हो पाता, तो आप जीटी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। लेकिन आपको लेना महापैक है क्योंकि ये आपके एग्जाम तक आपका साथ रहेगा, महापैक विद प्रिंटेड बुक वाला, ठीक है। तो यहाँ से बाय नाउ करना है, यहाँ से कूपन कोड अप्लाई करना जो मैंने अभी बताया था, Y double five one, Y double five one apply कर देना। देखो सेवनटीन परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, इस कूपन कोड का प्रयोग करते हैं तो आप लोग, ठीक है, ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये मिलेगा मात्र। अब देख लो, और फोर्टीन मंथ्स यानी चौदह महीने की, यानी कि आपके एग्ज़ाम के बाद भी यह कोर्स आपके पास रहे। एग्ज़ाम के बाद क्या करेंगे गुरुजी, बहुत सारे ऐसे काम होते हैं भाई, प्रेफरेंस लिस्ट का या बहुत सारे हैं जो आपको नहीं पता किस प्रकार आपको यूनिवर्सिटी बननी है, टॉप पर कौन सी बननी है, फिर कौन सी, फिर कौन सी, किस प्रकार से फर्स्ट लिस्ट में नंबर आया नहीं आया तो सेकंड में आएगा, सेकंड थर्ड में आएगा, तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग आप लोगों को बताते रहते हैं। तो ऐसे ही आप जीटी लैंग्वेज नहीं पढ़ना चाहते हैं, यानी आप कंटिन्यू प्रत्येक सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं, तो आप किसी भी सब्जेक्ट का साइंस का साइंस को सेलेक्ट करना, महापैक ले लेना वहाँ से, वहाँ प्रत्येक सब्जेक्ट पढ़ाया, ऐसा नहीं हिंदी ही पढ़ाया, नहीं, हिंदी, इंग्लिश, जीटी, प्रत्येक सब्जेक्ट, साइंस के हैं तो साइंस वाले सब्जेक्ट सारे, आर्ट्स है तो आर्ट्स वाले सब्जेक्ट सभी, कॉमर्स है तो कॉमर्स वाले सब्जेक्ट सभी। ऐसा नहीं कि ये कूपन कोड हिंदी के लिए नहीं, ये आप लोग महापैक ज्वाइन करते हैं तो प्रत्येक सब्जेक्ट आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो ये था आज के लिए था, लेकिन अब हम लोग कुछ क्वेश्चन थे हमारे, एक बार उनको देख लेते हैं। हम्म।
फिर भी किसी को कहीं दिक्कत आ जाती है ना तो आप लोग मुझे मेल भी कर सकते हैं बेटा। मेल आईडी है मेरी Rajendra dot Prasad at the rate Adda twenty four seven dot com. यदि किसी को मेल नहीं कर रहा था मुझे व्हाट्सअप कर देना, लेकिन बताना नहीं, सर ने नंबर दिया था double nine two double nine three six three six zero पर मुझे आप मैसेज कर देना। कोई समस्या आ रही है किसी को भी परचेज करने में, मतलब कुछ भी सेवनटीन की जगह ट्वेंटी परसेंट ऑफ पाना चाहते हो तो बताना मत पर किसी को, ठीक है। हाँ चलो आगे चलते हैं, हम लोग कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। कविता में कुछ पंक्तियाँ कोष्टक में रखी गई हैं, आपकी समझ में इसका क्या औचित्य है? देखो इनका औचित्य है कि ये कोष्टक में जो लाइन रखी गई है इनको एंकर बोलता नहीं है, मीडिया वाले लोग बोलते नहीं है, ये केवल इशारों से वो कैमरामैन को बताते हैं। और पाठक इसलिए लिख, सॉरी कवि इसलिए लिखता है कि वो हमें अच्छे समझा सके कि वो कहना क्या चाह रहा है यहाँ पे। जैसे ये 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 जितनी पंक्तियाँ, ये सभी की सभी पंक्तियाँ, ये सभी की सभी पंक्तियाँ आपको दिखाई देंगी कोष्टक में, तो इन सभी का बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये क्यों लिखी जाती हैं वो आप एक बार देख लीजिएगा। इन सभी पंक्तियों से यह अर्थ निकलता है कि मीडिया के लोगों के पास संवेदनाएं नहीं हैं, नहीं होती, अर्थात वे अपने व्यापार के लिए किसी भी कमज़ोर व्यक्ति के दुख को साधक बना लेते हैं। यदि इन पंक्तियों को कवि नहीं लिखता तो कविता का मूल भाव स्पष्ट नहीं हो पाता। इन पंक्तियों से उस अपाहिज व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक अपंगता का पता चलता है हम लोगों को। नेक्स्ट सवाल है, कैमरे बंद अपाहिज कोरोना के मुखौटे में छिपी क्रूरता की कविता है। बात तो सही है भाई, कहा तो जा रहा था कि सामाजिक उद्देश्यपूर्ण कार्यक्रम दिखाया जाएगा, लेकिन वो तो नहीं दिखाया जा रहा था। दिखाया क्या जा रहा था? वो तो अपनी टीआरपी बढ़ाने के लिए, उससे बेतुके सवाल पूछ रहे थे, पूछे जा रहे बेचारे से, अपना व्यवसाय बढ़ाने के लिए, अपना व्यापार बढ़ाने के लिए। यह कविता अपनेपन की भावना में छिपी क्रूरता को उजागर करती है। सामाजिक उद्देश्यों के नाम पर अपाहिज की पीड़ा को दर्शकों तक पहुंचाया जाता है। यह कार्य ऊपर से करुण भाव को दर्शाता है, परंतु इस कविता का मूल भाव भाव शून्य संवेदनहीन मीडिया पर व्यंग किया गया है। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाने वाला मीडिया इसे एक रोचक कार्यक्रम बना, बनाना चाहता है, जिससे उसका यह कार्यक्रम लोगों में लोकप्रिय हो सके। उसे अपंग की पीड़ा से कोई लेना देना नहीं है। यह कविता यह भी दर्शाती है कि जिस प्रकार दूरदर्शन पर दिखाए जाने वाले अनेक कार्यक्रम कारोबारी दबाव के कारण संवेदनशील होने का दिखावा करते हैं, इस तरह यह कविता अपनेपन की भावना में छिपी करोड़ता की सीमा तक पहुंच जाती है। देखो सीधा सी बात है यार, आप कोई भी चैनल खोलेंगे तो पैसा तो कमाना सभी चाहते हैं, तो वो वो है ना, मतलब एक कहते हैं ना कि लीगल तरीके से नहीं तो इलीगल तरीके से कैसे भी करें, वो पैसा टीआरपी बढ़ाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कहीं किसी भी हद तक जा सकते हैं, जैसे यहाँ लेखक ने हमें दिखाया गया।
हम समर्थ शक्तिवान और हम एक दुर्बल को लाएंगे पंक्ति के माध्यम से कवि क्या व्यंग किया है? भाई आप लोग यदि शक्तिशाली हैं तो एक दुर्बल को क्यों लाते हैं? विरोधाभास भी अलंकार यहाँ पे। इस पंक्ति के माध्यम से कवि ने यह व्यंग किया कि मीडिया वाले स्वयं को समर्थवान शक्तिशाली मानते हैं, तो इतने शक्तिशाली हैं कि वे किसी के दुख को पर्दे पर दिखाकर अच्छा पैसा और लोगों की सहानुभूति युक्त प्रसिद्धि पाते हैं। वे यहाँ एक कमजोर अर्थात अपाहिज व्यक्ति को लोगों के सामने दिखाते हैं ताकि वे अपने चैनल की टीआरपी बढ़ा सकें और अच्छा पैसा कमाएं। देखो टीआरपी कैसे बढ़ती, लोगों की सहानुभूति मिलती तो टीआरपी बढ़ जाती और पैसा भी ऑटोमेटिक आ जाता। वही बात यहाँ पे दिखाया गया, ठीक है। यदि शारीरिक रूप से चुनौती का सामना कर रहे व्यक्ति और दर्शक दोनों एक साथ रोने लगेंगे तो उसका, उससे प्रश्नकर्ता का कौन सा उद्देश्य पूरा होता? पूरा हो जाता, सहानुभूति मिलती, पैसा कमाते, टीआरपी बढ़ जाती। इस चैनल के संचालक और निर्माता का एक ही उद्देश्य होता है कि वे अपने कार्यक्रम को लोकप्रिय बना सकें ताकि वे अच्छा पैसा और लोकप्रियता प्राप्त कर सकें। इसके लिए उन्हें कोई भी तरीका क्यों न अपनाना पड़े, वे अपनाते हैं। इस कविता के माध्यम से यदि शारीरिक और मानसिक रूप से चुनौती का सामना कर रहे व्यक्ति और दर्शक दोनों एक साथ रोने लगते तो उन्हें लोगों से सहानुभूति युक्त प्रसिद्धि मिलती, जिससे वे अच्छा धन कमा सकते थे और उनका उद्देश्य पूरा हो जाता। नेक्स्ट है, पर्दे पर वक्त की कीमत है कहकर कवि ने पूरे साक्षात्कार के प्रति अपना नजरिया किस रूप में रखा? भाई देखो, उनका पैसा बर्बाद हो रहा था, लाइव दिखाना किसी चीज़ को उस समय उन्नीस सौ नब्बे के दशक की बात है, आज भी, आज भी इतना पैसा खर्च होता है तो उस समय कितना पैसा खर्च करता होगा। तो कवि इस पंक्ति के माध्यम से कहना चाहता है मीडिया के लोग सहानुभूति युक्त प्रसिद्धि प्राप्त करना चाहते थे। वे चाहते हैं कि अपाहिज व्यक्ति के साथ साथ दर्शक भी रोने लगे, लेकिन वे इसे रोने वाले दर्शक को ज़्यादा देर तक नहीं दिखाना चाहते क्योंकि यह कार्यक्रम सफल होते हुए दिखाई नहीं दे रहा था, जिससे उनका पैसा बर्बाद हो रहा था। सीधा सा कारण है, इसलिए वे समय और पैसे की बर्बादी बिल्कुल भी नहीं करना चाहते थे। ठीक है, तो ये कुछ सवाल थे हमारे और कविता थी। उम्मीद करता हूँ कविता का अर्थ और ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारा ऐप है, डाउनलोड करो। डाउनलोड करना है, जैसे ओपन करोगे उसके बाद आपको सीयूईटी में जाना है, फिर आप लोगों को कम्युनिटी में जाना है, फिर आप लोगों को Hindi by Rajendra sir community मिलेगी, हिंदी बाई राजेंद्र सर, उसको फॉलो करना है और वहाँ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट अवश्य करें। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको बेझिझक होकर कमेंट किया करो या मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैंने आपको मेल आईडी भी बता दी है। ठीक है, और सीयूईटी की तैयारी अभी से करो, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके चलोगे तो ट्वेल्थ की तैयारी हम लोग करवा देंगे आप लोग, और सीयूईटी की तो मस्त करवाएंगे आप लोगों को, क्योंकि हमेशा आप लोगों को पता है किसी भी यूनिवर्सिटी में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट हमारे CUET Adda247 के होते हैं हमेशा से, तो हमेशा होता हुआ है। तो इसी चीज़ को हम लोग आप लोगों को भी इस बार कि सीयूईटी में हंड्रेड परसेंटाइल आप भी लाएँ, तो आ जाइए आप लोग हमारे साथ जुड़िए। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you so much. Next chapter के साथ फिर हम लोग एक बार फिर मिलते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच बेटा।